तरीका देखो, तरीका एक ही, मेरा तरीका question करने का एक ही है, जो elements दिये जाते हैं, मैं पहले उनको arrange करके देखती हूँ, उनकी relative वापस में relation क्या है, period में आ रहे हैं, group में आ रहे हैं, उपर नीचे हैं, कैसे आ रहें, फिर मैं उसमें जो भी property उसका general trend लगाती हूँ पहले, और दिमाग लगाती हूँ क्या कोई exception था इस से related, तो आप ये तीन step करोगे, आपका answer 100% सही आएगा.